हेलो एवरीवन वेलकम बैक टू मैं चैनल गाइस रड़ी विद दीपा सैनी में आज के ही टाइम में एक छोटी सी इन्फोर्मेशन है आप सब के लिए जो भी बच्चे सीटी का एक्जाम देने जा रहे हैं उन बच्चों के लिए यानि जो भी कैंडिडेट कोमन एलिजिबिलिटी टेस्ट देने जा रहे हैं सीटी का एक्जाम देने जा रहे हैं गुरूप डी पोस्ट के लिए कौन सी पोस्ट के लिए गुरूप डी पोस्ट के लिए ठीक है तो वेरियस गुरूप D पोस्ट अगेंस्ट एवर्टाइजमेंट नंबर 1-2023 ओन बीहाफ ओफ एच एससी इन पैन और पेपर मोड ओफ लाइन ओन 21 और 22 अक्टूबर 2-2023 इन यूटी चंडिगर और डिफरेंट सीटीज डिस्टिक्स इन दा स्टेट ओफ अर्याना एज पर दा फ्लोइंग ताइमिंग्स मिन्स बोला गया है जो सीटी का एक्जाम होगा वो ग्रूप डी पोस्ट के लिए जिसके अलबर्टाइज थी जनवरी 2023 ये आपका 21 और 22 अक्टूबर को है और यूटी चंडिगर यानि यूनाइटी टेरेट्री है चंडिगर और उसके अलावा डिफरेंट सीटीज में और सीटी का गुरूप डी के लिए और सिफ्ट रहेगी मौर्णिंग और इविनिंग दोनों मौर्णिंग में 10 एम से 11 45 एम तक और इविनिंग में 3 पीम से 4 45 पीम तक इंक्लूडिड 5 मिनट्स फॉर मेकिंग 5th option ठीक है तो यह है आपकी 5 मिनट और मिलेंगे आपको 5th option को फिल आया है तो यह डाल दिया गया है और यहां पर लिंक भी प्रोवाइड किया गया है थीक हैध्यस आपको इन्फॉरमेशन देगा कि city where the examination center will be located कि आपका examination center कहां पर है और जो candidate है वो अपना travel plan कर सकते हैं कि आप किस तरीके से जाओगे by rail by car या किसी भी by bus ठीक है तो अपना travel plan अपना कर सकते हो बना सकते हो तो इसलिए ये पहले ही डाल दिये गई है cities तो the admit card for the state recruitment test is being issued shortly तो जो admit card है वो भी आज आएंगे बस अब थोड़ी से टाइम में ही बट अभी आपको center provide कर दिये गए है तो इस link पर जाकर आप अपने center देख सकते हो तो यह थी वह चोटी से information कैसे लगी ठीक है CET की exam के group D से related थी information तो फिर मिलेंगे तब तक के लिए have a nice day okay बाबाई